इसकार दोस्तों आपका स्वागत है आपके पनी चैनल इशॉक्सीजी के सन्दू आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं तिलक वेंचर लिमिटेड क्या इस कंपनी को करेंट प्राइस पे बाई करना चाहिए क्योंकि इस कंपनी का जो एक रजिस्टेंस लेबल था 28 र 40 पैसे का जो लोग भी वहाँ पर इस कंपनी को बाई किया है क्या उनका रीकवर जल्दी होगा सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो के अंदर वीडियो में लास्तक बने रहे हैं कोई भी पार्ट मिस न करें और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किय सबसे पहले वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बैल आइकन को फ्रेस करना नव भूलें तो देखते हैं इस कंपनी का डिटेल क्या बनता है दोस्तों अगर बात करें इस कंपनी के फंडामेटल की तो फंडामेटल काफी अच्छा खासा आपको देखने को बात करें जो की काफी कमपनी सेम लेबल पर अपना सपोर्ट लिया और अगें बौंस बैक करना इस्टार्ट किया तो जो कंपनी के ये रेजिस्टेन्स लेबल था कमपनी उसको ब्रेक करके उसके उपर निकल आया है तो क्या SM इस company को buy करना चाहिए, बिल्कुल आप चाहिए तो buy कर सकते हैं, लेकिन एक बात का जरूर ध्यानक है, इस company का एक और resistance level अभी बचा हुआ है, चुकि 50 का RSI level है, company अगर 50 का RSI level break करके उसके उपर निकल जाता है, तो फिर इस company में एक strong growth आपको देखने को मिल जाएग उसके बाद जो लोग buy करने की सोच रहे हैं, वो चाहिए तो इस company को long term के लिए buy करके चल सकते हैं, तो जो लोग भी इस company को short term के लिए buy कर रहे हैं, वो चाहिए तो 28 रुपे पर अपना stop loss लगा कर इस company को buy करके चल सकते हैं, company का पहला target 32 रुपे को होगा, company इसको break करके उपर निकलता है तो फिर इस कंपनी में आपको 38 से 40 रुपए तक का लेवल देखने कौम बिल जाएगा तो मेरे ख्याल से लॉंग टम के लिए होल्ड करें क्योंकि लॉंग टम में कंपनी अगेन काफी बड़ी तेजी आपको दिखाएगा तो आप होल्ड करके इस कंपनी को चल सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही वीडियो को लाइक करें सेर करें सब्सक्राइब करें थैंक यू फर वचिंग दिस वीडियो